क्या आपने कभी सोचा है कि आप विदाउट फाउंडेशन बीबी ग्लो पा सकती हैं वो भी बिना किसी मेकप को यूज किया हुए तो आज मैं आपको बताऊंगे बीबी ग्लो ट्रीटमेंट के बारे में जिसके थूँ आपके स्किन जो होती हुँ बिल्कुल ऐसा लगता है कि आपने मेकप किया हुआ आपने फाउंडेशन अप्लाय किया हुआ या आपने कोई बीबी क्रीम का यूज किया हुआ है जिससे आ यह वह सेमी पर्मेनेंट फांडेशन ट्रीटमेंट जिसको यूस किया चाहता है आपके रिंकल्स और फाइन लाइन को रिद्यूस करने के लिए इसके साथ ही अगर आपका इसकिन टोन बहुत ही जादा आनीवन है आपके फेस पर डिसकलरेशन है और आपके फेस पर फ्रेकल् इस ट्रीटमेंट के फिर्व इसके साथ ही अगर आपके लिफघ पोर्ष बबहुत जादा है और आपके स्किन पर बहुत जादा टै sub clone इसकिन को पॉलिशिंग की जाती है और आपके सारी इसकिन को रिमूफ किया जाता है तो अब हम बताएंगे आपको कि यह वर्क कैसे करता है जब इस ट्रीटमेंट को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपके स्किन को बहुत ही अच्छी तरीके से क्लेंज किया जाता है उसके बाद आपके स्किन को एक्सफोलियेट किया जाता है जो आपके स्किन को डीपली पैनिट्रेड करती है यह नीचेज इतने ज्यादा स्मॉल होती है कि जो पेशिंट्स होते हैं उनको फील ही नहीं होता है किसी भी तरीके का डिसकंफर्ट या फिर उनको बिल्कुल भी पेंट फील नहीं होता है और यह बहुत कमफर्टेबिल होता है इसके बाद एक हाइड़ेटिंग मास्क लगाया जाता है उसके बाद सेरम को यूज किया जाता है ताकि आपके स्किन बिलकुल भी ड्राइ ना हो इसके बाद लेड लाइट फेरेपी यूज की जाती है ताकि जो रिजर्ट से हो और भी बेहतर बन सके और आपकी जो इसकिन है उसको और भी अच्छी तरीके से ग्लोइंग बनाई जा सके और स्मूदर बनाई जा सके और ग्लेर बनाई जा सके तो बात करते हैं कि कोई से कैंडिडेट इसके लिए बेस्ट है तो डल और अगर अगर आप क्या इवन इसके नहीं है तो आप इसके जा सकते हैं हाइपर पिग्मेंटेशन पोस्ट एकने सकास वाले लार्ज पोर्स वाले और जिनको संटैन हुआ है यह जिनके संस्पोर्ट से वह इस ट्रीटमेंट के लिए बेस्ट कैंडिडेट है तो अगर आप भी इसके पॉलिशिंग ट्रीटमेंट करवाना चाहते हैं तो आप बीबी जा सकते हैं उसके ट्रीटमेंट को भाती बैस थरीके से देते हैं ट्रीटमेंट को बहुती तरहीं करते हैं तो वहां जाने के लिए पस नंबर पर कॉल कर सकते हैं